आज हिंदू जागरन मंच के प्रांतिय मंत्री वा प्रभारी विमल दुवेदी अपने मंच के साथियों के साथ धरनी पर बैठे रामस्री पती विजे कुमार निवासनी ग्राम काटा गुल जार कुर थाना बांगर मौोच जडब दुनौ से पुनर म्ले वा पीलित परिवार के सदस्थो सहीत जिलाधिकारी वा पुलीस अधिक्षत से जिलाधिकारी कार्याले में मिलकर पेड्री तोको नियाय दिलाने की मा कि दिनांको 26-10-2019 को गाउं के गाउं ही साफियार और नवियार अपने साथियों के साथ मिलकर रातर बारा बजे प्रार्थनी के घर के अंदर भुसा है और पूर्व 22-10-2019 में दर्ज मुकदमे की पैरवी बंद करने वाद जान से मार देने की धंकी वाग घर में लड़कियों उसके साथ छेर्षार जैसे गंभीर आरूप लगाए गए उक्ति की जानकारी समधी थाने को भी दी गई लेकिन ना ही पूर्व में लिखे मुकदमे में और ना ही 26-10-2019 की घटना पर कोई गिरफतारी वा कोई कारवाई नहीं हुई जिसमें दोसियों के हौसले बुलंद है पूरा हिंदू समाज इस घटना से आक्रोसित है आज जिलादिकारी उन्नावा पुलिस अदिचक द्वारा अस्वस्त किया गया है कि 26 तारी की हुई इस घटना का तदकाल मुकदमा दर्ज किया जाएगा वा दोसियों पर डंडात्मक कारवाई कर उन्हें जेल भीजा इस बात को ध्यान मिलेकर सभी पीडित परिवार को अपने गाउं ले जाने के लिए स्पेक्टर को मौके पर भुलाकर पीडित परिवार के साथ जाने वा सुरक्षा मुहया कराने पर मुकदमा दर्ज करने के बाद निर्देश दिये उसके साथ मंच केगे जिलाध्यक्ष, अज़त्रवेदी, नगरध्यक्ष, विकास सिंग सेंगर, नगर महामंत्री, धर्मेंदर सुकला, निखिल गुपता, मिलन कुमार, अंगद, संजेत्रवेदी, सोनु गुपता, मोहित सुकला, आसिर दिछित, आधा-धा सैक्रा लोग मौजूद रहे. अब तक भी एक सामान सिमार्टी लोग मौजूद रहता होता, शांती भंग में दूसरे पक्ति इंचे परिदियू ने बन दिया, उसको उखाल बन किया, इसकर ने, वहां रखी किया, अब इनको एक हैना है, उनको धंगार नहीं, अभी हमारे पाठ आए कि गुलवाया कि हम छिए विख रखी किया अब अत्रम्स करें एक सरा आओ ने, भूप करोना जाल सिमार्टी लोग मौजध इंचे जानके लिखा रखा कि सब्सक्ति आव यहां से आड़ परेंगे, अड़ी बटाओ, सब कांसे डियों से तुम की